हमारे पास ये प्रॉब्लम फिक्स हो चुका है। अब यहाँ पे हम अपना wifi का पासवर्ड इंटर करके वायरलेस internet इस्तेमाल कर सकते हैं। आप परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आज की इस Video में आपका ये प्रॉब्लम पक्का सॉल्व होने वाला है, क्योंकि आज की इस Video में मैं आपका ये प्रॉब्लम लाइव सॉल्व करके दिखाऊंगा। इस Video में मैं आपके साथ तीन मेथड शेयर करूंगा जो 100% वर्किंगेबल हैं। इसमें से दो मेथड ऐसे हैं जो कुछ लैपटॉप पे वर्क करेंगे और कुछ लैपटॉप पे वर्क नहीं करेंगे, लेकिन लास्ट मेथड जो है तमाम लैपटॉप पे भी वर्क करेगा, Windows 7 में भी, विंडो 8 में भी और विंडो 10 में भी। इसलिए आपने Video को किसी स्टेप को स्किप नहीं करना है और तमाम मेथड्स को वन बाय वन अप्लाई करना है। Video देखने के बाद 100% गारंटी है कि आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। Video देखने के बाद आपने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना है कि आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं। चैनल को सब्सक्राइब और Video को लाइक करना ना भूलें। चलें Video स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे पास ये प्रॉब्लम आ रहा है, no connection are available. अब आपको लाइव सॉल्व करके दिखाऊंगा ये प्रॉब्लम। तो सबसे पहले आपने यहाँ पे स्टार्ट बटन पे जाना है और यहाँ पे सर्च करना है डिवाइस मैनेजर। सर्च करने के बाद हम इसको ओपन करेंगे। जैसे ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह की हमारे पास विंडो आएगी। यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा network adapter. आपने network adapter के ऊपर क्लिक करना है तो इसको एक्सपेंड कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे मेरे पास जस्ट एक ड्राइवर यहाँ पे शो हो रहा है और काफ़ी सारे ड्राइवर मेरे पास मिसिंग है। तो आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे टॉप पे जाना है। यहाँ पे एक पीसी का आपको आइकन शो हो रहा होगा, स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंजेस, इसके ऊपर राइट क्लिक करना है। जस्ट सिंगल राइट क्लिक करना है। तो इसके बाद आपके कोई भी अगर ड्राइवर मिसिंग है तो ऑटोमेटिकली वो drivers री इंस्टॉल होना शुरू हो जाएंगे। फर्स्टली आपने ये मेथड अप्लाई करना है। अगर तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं सॉल्व हुआ तो कोई मसला नहीं, मेरा खुद का भी प्रॉब्लम भी सॉल्व नहीं हुआ है।
समझ रहे हो? समझ।
आपने मेथड नंबर टू अप्लाई करना है। मेथड नंबर टू के लिए अगर आपके पास अगर आपके पास wifi Connect नहीं भी हो रही तो आप अपने लैपटॉप पे internet चला सकते हैं। कैसे चला सकते हैं? Data cable के साथ। आपने एक data cable लेनी है, जैसे कि आप मैंने ली हुई है। तो यहाँ पे आपने इसको लैपटॉप के अंदर लगाना है। आपने Video के किसी स्टेप को स्किप नहीं करना है अगर आप इस प्रॉब्लम सॉल्व करना चाह रहे हैं। जैसे ही यहाँ पे अपने data cable को लगाएंगे तो आपने अपने मोबाइल की सेटिंग पे जाना है, यहाँ पे वायरलेस नेटवर्क्स पे जाना है। इसके बाद यहाँ पे टीथरिंग पोर्टेबल हॉटस्पॉट पे जाना है।
आप देखेंगे कि आपके लैपटॉप में कैसे आपका नेट Connect होने वाला है। तो आपने यहाँ पे दो ऑप्शन शो हो रहे हैं, ब्लूटूथ टीथरिंग और यूएसबी टीथरिंग। इन दोनों को आपने ऑन कर देना है। जैसे ही आप ऑन करेंगे, आप लैपटॉप पे देख रहे हैं वहाँ पे सर्चिंग होना शुरू होगी और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हमारे पास लैपटॉप पे internet एक्सेस हो गई है। अब आपने क्या करना है, यहाँ पे मेथड नंबर टू को अप्लाई करना है। यहाँ पे अगेन आपने स्टार्ट बटन पे जाना है, डिवाइस मैनेजर यहाँ पे टाइप करना है। इसके बाद आपने इसको ओपन करना है। अगेन आपने अपने नेटवर्क अडेप्टर्स पे जाना है। यहाँ पे जो आपके नेटवर्क अडेप्टर्स आपको शो हो रहे होंगे, आपने उनको अपडेट कर लेना है। तो ड्राइवर अपडेट करने के लिए आपने यहाँ पे इसके ऊपर राइट क्लिक करना है, अपडेट ड्राइवर सॉफ्टवेयर पे क्लिक करना है, search automatically for update driver software इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये ड्राइवर अपडेट हो जाएगा। इस तरह आपने जो भी ड्राइवर आपके पास होंगे आपने सब के सब अपडेट कर लेने हैं। I hope कि आपका ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। अगर नहीं फिक्स हुआ तो कोई मसला नहीं है, आपने नेक्स्ट मेथड अप्लाई करना है। नेक्स्ट मेथड के लिए भी आपके पास internet Connect होना चाहिए। तो जैसे मैंने Connect किया था वैसे ही आपने Connect रहने देना है पीछे। यहाँ पे आपने ड्राइवर पैक सोल्यूशन लिखना है। ऐसी वेबसाइट आने वाली है जो आपके ड्राइवर्स को, जो भी आपके लैपटॉप को मिसिंग होंगे, ऑटोमेटिकली डाउनलोड करके इंस्टॉल कर देगी। यहाँ पे आपने इसको राइट क्लिक करना है फास्ट वेबसाइट के ऊपर। जैसे यहाँ पे ऊपर शो हो जाएगी, यहाँ पे डाउनलोड ड्राइवर पैक ऑनलाइन, इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे हमारे पास वो सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो रहा है। इसके बाद यहाँ पे ऊपर इसके राइट क्लिक करना है, यहाँ पे इसको रन करना है और इंस्टॉल कर लेना है। जैसे जैसे मैं स्टेप कर रहा हूँ सिम सिमिलरली आपने वैसे ही स्टेप्स करने हैं। यहाँ पे कुछ भी आपने स्किप नहीं करना है। बार बार मैं आपको कह रहा हूँ, अगर आप अपना ये प्रॉब्लम सोल्व करना चाह रहे हैं तो। इसके बाद हमारे पास कुछ इस तरह की विंडो शो होगी। तो यहाँ पे कुछ स्लो चलेगा तो आपने थोड़ा वेट कर लेना है। कुछ देर के बाद आपके पास कुछ ऐसा ही शो होगा। तो यहाँ पे आपको याद रखने की बात है, यहाँ पे ओके स्टार्ट इंस्टॉलिंग, इसके ऊपर क्लिक नहीं करना है आपने। यहाँ पे इसके नीचे एक लिखा हुआ ओपन एक्सपर्ट मोड्स, यहाँ पे ओपन एक्सपर्ट मोड पे आपने क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ लोडिंग होगी हमारे पास। जैसे ही लोडिंग कंप्लीट होगी आपके पास कुछ इस तरह का आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको शो कर रहा है कि मेरे लैपटॉप में यहाँ पे एट ड्राइवर्स ऐसे हैं जो रिक्वायर्ड हैं, जो इंस्टॉल होने चाहिए, लेकिन नहीं है। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं wifi डिवाइस इंटर वाला जो है ऑटोमेटिकली यहाँ पे टिक लगा हुआ है कि यहाँ पे इसकी ज़रूरत है, इंस्टॉल होना चाहिए। तो आपने यहाँ पे मोस्ट रिक्वायर्ड ड्राइवर इंस्टॉल के ऊपर क्लिक करना है, सब के सबको सेलेक्ट कर लेना ऊपर वाले को। इसके बाद अगर ड्राइवर्स को अपडेट करना चाह रहे हैं तो वो भी आप कर सकते हैं यहाँ से। ये wifi के ड्राइवर्स हैं जो मेरे पास लैपटॉप में मिसिंग थे, यहाँ पे वो ऑटोमेटिकली उसने सेलेक्ट कर लिए। तो फाइनली आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे एंड पे जाना है और इंस्टॉल ऑल पे ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इंस्टॉल ऑल के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ लोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। ये अब क्या कर रही है, ये वेबसाइट आपके जितने भी लैपटॉप के ड्राइवर्स मिसिंग थे उनको ऑटोमेटिकली डाउनलोड कर रही है। डाउनलोड करने के बाद उसको इंस्टॉल भी कर रही है। इसके ऊपर कुछ टाइम लग सकता है, यहाँ पे डिपेंड होता है कि आपका internet connection यहाँ पे कितना फास्ट है। यूजली इस प्रोसीजर को करने को बीस से आपको पचास मिनट लग सकते हैं। बार बार ये कह रहा हूँ कि आपका internet connection अगर फुल स्पीड में होगा तो ये आपका टाइम कम लगेगा। तो जितना भी टाइम लगे आपने अपने लैपटॉप की स्क्रीन को कुछ नहीं कहना है, आपने जस्ट अपने लैपटॉप को यहाँ पे रख देना है और इस प्रोसेसिंग को कंप्लीट होने देना है। अगर ये आपका ये प्रोसेसिंग रुक जाता है बीच में, डेढ़ घंटा हो गया आपको रुका हुआ है, तो आपने क्या करना है, इसको कैंसिल करना है और अगेन ये प्रोसेस दोबारा करना है। जैसे ये प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाएगा इसके बाद ये आपके पास ऑप्शन शो करेगा रीस्टार्ट। यहाँ पे आपने रीस्टार्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप रीस्टार्ट के ऊपर क्लिक करेंगे आपका लैपटॉप एक बार रीस्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही मैंने रीस्टार्ट होने के बाद यहाँ पे अपने लैपटॉप को ओपन हुआ मेरे पास, यहाँ पे आप देख रहे हैं हमारे पास ये प्रॉब्लम फिक्स हो चुका है। अब यहाँ पे हम अपना wifi का पासवर्ड इंटर करके वायरलेस internet इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है, भाई ये वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगी है, please subscribe and like this video and share your friends. Thanks for watching.